नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो mesh rashi wale जातकों के लिए बहुत खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज के दिन आपको कैसे कार्य करना है और आज के दिन आप सभी को किन किन चीजों से आपको लाभ मिलने वाले हैं और किन किन चीजों से आपको सावधान रहना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाले हैं। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज बेकार का तनाव और चिंताएं जिंदगी पर रस निचोड़कर आपको पूरी तरह से चूस सकती हैं। भलाई इसी में है कि इन आदतों को छोड़ दें, नहीं तो इनमें और केवल आपकी परेशानियों में बढ़ोतरी भी होंगी। उधार मांगने वाले लोगों के लिए नजरअंदाज करें और आज अपनी बातों का भी काबू रखें, क्योंकि इससे चलते बड़े बुजुर्गों की आहट और महसूस कर सकते हैं। बेकार के बातें करके समय बर्बाद करने से बेहतर है कि आप शांत रहें। याद रखें कि समझदार कामों में के जरिए ही हम जीवन के अर्थ देते हैं। उन्हें महसूस करने दे कि आपका उनका ख्याल रखते हैं। अचानक मिला कोई सुखद संवेद संदेश नींद में आपको मीठे सपने देंगे। और आज बड़े उद्योगियों के लिए भी साथ में साझेदारी और व्यवसाय में फायदेमंद होंगे। जिन लोगों के घर में वाले शिकायत करते हैं वे घर वालों के लिए पर्याप्त समय नहीं देते हैं। वे आज घर वालों के समय देने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन ऐन वक्त पर किसी काम के आने की वजह से ऐसा नहीं हो पाएंगे। जीवन साथी के साथ में आज के दिन शाम वाकई कुछ खास होने वाले हैं। अपने चरित्र और सदा बेदाग रखना आर्थिक स्थिति भी के लिए आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाले हैं। घर के साथ साथ बाहरी गतिविधियों पर भी आपका ध्यान केंद्रित रखेंगे। आपकी योग्यता व्यापारिक सोच में से आप लाभ के नए अवसर मिलने वाले हैं। इसलिए सत्ता का भी और विश्वास बनाए रखने के भी और आज आपके अंदर में सकारात्मक विचार बने रहेंगे और आत्मबल भी बढ़ेंगे। किसी नजदीकी मित्र के गलत व्यवहार से आप भावनात्मक रूप से कुछ समय के लिए भी दुखी हो सकते हैं, परंतु जल्दी ही आपकी मनोस्थिति में काबू भी पा लेंगे। परिवार में चल रही किसी भी समस्या को दूर करने में आपका विशेष प्रयास भी जरूरी है। व्यवसाय संबंधी गतिविधियों समान ही चलती रहेंगी। कला, टूर और ट्रेवल्स मीडिया आदि जैसे क्षेत्रों में बेहतरीन मुनाफा होने की संभावना है। ऑफिस में किसी भी सहयोगी के साथ में फालतू विवादों में ना उलझे। विवाहेतर संबंधों में आपके मान सम्मान पर भी नकारात्मक प्रभाव भी पड़ सकते हैं। बेहतर होंगे कि आपके घर में करियर के लिए बहुत ही ध्यान दें। भावनात्मक रूप से मनोबल में भी कुछ कमी महसूस करेंगे। सकारात्मक बने रहने के लिए कुछ समय प्रणाली में मेडिटेशन जरूर व्यतीत करें। और आज आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं पीला, जो आज के दिन के लिए आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं। पीले रंग का वस्त्र या कपड़े पहनकर जिस कार्य के लिए आज घर से निकलेंगे वह कार्य आज आपके पूर्ण होंगे। और आज आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं नौ, जो आज के दिन के लिए आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं। और आज जिन बातों में आप प्रगति प्राप्त कर रहे हैं वही प्रगति आपके कायम रहेंगे या नहीं, इन बातों की शंका मन में और बार-बार उत्पन्न होंगे, जिसके कारण काम पर घर में अपना ध्यान हट सकते हैं। भविष्य के बारे में चिंता छोड़कर वर्तमान में जिम्मेदारी को ठीक से निभाने के भी कोशिश करें और आप काम की क्वालिटी बनाए रखने की जोर दें। काम से संबंधित हो रही प्रगति के कारण जितने मित्र प्राप्त कर दिए रहे हैं उतने ही शत्रु के लिए अपने निर्माण भी हो रहे हैं। इस बात का ध्यान रखें। पार्टनर्स के साथ में पैसों से संबंधित चर्चा या वाद विवाद ना करें। बार बार होने वाले तीव्र सिर दर्द किसी बड़ी बीमारी की शुरुआत भी आपके ऊपर हो सकती है। डॉक्टर से जांच करवाना अति आवश्यकता भी होने वाली है। कार्य की अधिकता थकावट या बेचैनी भी ला सकती है। यात्रा या अन्य भागादौड़ी का पर्याप्त नियंत्रण रखें। शारीरिक और आज स्थिरता का सामना करना पड़ सकते हैं। इष्ट देव को देसी घी का भी दीपक करके पीली मिठाई का भी भोग लगाएं। इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं। और आज बड़ी उम्र के साझेदारी के साथ काम कर रहे हैं तो आज लाभ की स्थिति भी बन सकती है। सरकार में अटके काम में उल्लेखनीय प्रगति भी हो सकती है। ब्लड शुगर के मरीज खास सावधानी बरतें। कुल देवता को पारंपरिक भोग लगाएं। इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं। प्लेसमेंट एजेंसी चलाने वालों के लिए आज के दिन अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। काम की व्यवस्थित कर कीजिए, अन्यथा कोई खास काम नजर में छूट सकते हैं। सिर में दर्द भी रह सकते हैं। गणेश भगवान को चंदन का तिलक करें। इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं और बहुत बड़े भी लाभ होंगे। महिलाएं प्रशासनिक अधिकारियों के लिए समय अच्छा सिद्ध हो सकते हैं। मन चाहे जगह में ट्रांसफर या पोस्टिंग का प्रभाव भी आज आपके ऊपर मिल सकते हैं। पारिवारिक वातावरण भी सुखद रह सकते हैं। कुत्तों को गुड़ रोटी दे, इससे आपके शारीरिक स्वास्थ्य अच्छी रहने वाले हैं। निकट के संबंध आज आपके लाभ दे सकते हैं या फिर भी लाभ का अवसर आपके उपलब्ध करवा सकते हैं। रोमांस का मौका हाथ में आ सकते हैं। इष्ट मित्रों को लेकर पर्याप्त रूप से संवेदनशील भी रहे, इनसे अनदेखी ना करें। संकट मोचन हनुमान अष्टक का भी पाठ करने करेंगे तो हनुमान जी आपको लाभ ही लाभ देंगे। और आज बिजली विभाग के लिए अधिकारियों के लिए संभल कर रहना होगा। पिता के साथ में संबंध संभालें, खिन्नता भी आपके लिए परेशानी भी कर सकते हैं। शनि देव को काले तिल के गजक चढ़ाए, इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं। और आज कपड़े के कारोबारियों के लिए भी लाभ हो सकते हैं, भले ही वे थोक कारोबारियों हो या खुदरा।
फेफड़ों से या संबंधित स्वास्थ्य को लेकर पर्याप्त रूप से सजग रहें। स्वास्थ्य आपके तुलनात्मक रूप से चंगा रह सकते हैं। रुद्राक्ष के पौधे में जल चढ़ाकर उसके मेटी ललाट पर खड़ा तिलक करें। इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं और बहुत बड़े भी लाभ होंगे। फिल्म और टेलीविजन की दुनिया से जुड़ी स्त्री प्रीत वरदान वाले लोगों के लिए अच्छा अवसर भी मिल सकते हैं। यदि आपके परिवार में खानदानी रूप से ब्लड शुगर की समस्या है तो खास ध्यान रखें। चिड़चिड़ेपन से आपको बचने की भी जरूरत होगी। भैरव बाबा को कचौड़ी और समोसा, मोटी बूंदी का भी लड्डू चढ़ाएं। इनसे आप भैरव बाबा प्रसन्न होते हैं और आपकी सारी मनोकामना भी पूर्ण करती हैं। कोर्ट में केस है तो इस मामले में आज निराशा वाली बात सामने आ सकती है। किसी से भी उलझे नहीं, हथियारों से भी और दूर रहे। मंदिर के संचालन में धनराशि आपको भेंट करें, इनसे आपके बहुत बड़े भी फायदे होने वाले हैं। और आज मेष राशि वाले के लिए भी अपने वादों का सम्मान करें। आपको अपने लिए अपने मजे तथा आनंद के समय में समझौता करना पड़ सकते हैं, परंतु अगर आप दूसरों के दुख नहीं पहुंचा पहुंचाना चाहते तो आपको यह करना पड़ेंगे। आपकी कल्पना शक्ति को अपने लक्ष्य प्राप्ति की सहायता भी करने वाले हैं। और आज अपने मानी आवश्यकताओं को ध्यान रखते हुए आप प्रकृति भी तय करने होंगे। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी समस्या है जिन्हें आप काफी समय से नजरअंदाज करते आ रहे हैं, अगर आज अपने उनके बारे में कोई कदम नहीं उठाना उठाया तो आज आप गंभीर रूप से धारण भी कर सकती हैं। आज आपकी विशेष आवश्यकताओं को देखते हुए अपना खाना भी विशेष होना चाहिए। अपने स्वास्थ्य के लिए हानिकारक चीजें बिल्कुल भी ना खाएं। अगर आप किसी भी लंबी बीमारी के लिए जूझ रहे हैं तो और नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं तो सख्ती के नियमों का भी पालन करना अति आवश्यकता भी होने वाली है। अगर आपको लगता है कि आपके रोमांटिक संबंध अथवा आकर्षण होने के मामले में कम अंका जाता है तो आप समय आ गए हैं, इसके बारे में कुछ करें या कल्पना करने की कोशिश करें। आप कैसा दिख।